हेलो मेरे लाडलो, मैं आपका अपना रोहित कुमार सोनी। आज अपन जो ISI एग्ज़ाम का जो सेकंड पेपर है यूजीबी जिसको बोलते हैं, जिसमें Subjective Questions रहते हैं आपके आठ, उसके एक दो क्वेश्चंस लेते हैं प्रीवियस ईयर्स वाले और उस पर अपन डिस्कस करते हैं कुछ। फर्स्ट uh, क्या दिया हुआ है, let A B C be there three real numbers which are roots of a cubic polynomial and satisfy एक कंडीशन ये भी दे रखा है अपन को कि जो उनका सम है वो तो कितना दिया हुआ अपने पास में सिक्स दिया हुआ है, दो दो का जो मल्टीपल है A B plus B C plus C A, ये कितना दिया अपन को नाइन दिया हुआ है। और suppose A is less than is B is less than C. अच्छा, इससे अपन को ये पता लगता है यार कि जो रूट्स है ना, तीनों रूट डिस्टिंक्ट रूट्स है, डिफरेंट डिफरेंट रूट्स के बारे में बात चल रही है, तीनों इसके रूट्स है। तो फिर अपन को ये वाला चीज प्रूफ करना है। प्रूव ये करना है कि ए है वो जीरो और वन के बीच में आएगा, बी है वो वन और थ्री के बीच में आएगा, सी है वो थ्री और फोर के बीच में आएगा। तो पहला चीज तो अपन को ये प्रूफ होना चाहिए यार कि ए बी सी तीनों के तीनों पॉजिटिव नंबर है, ये चीज प्रूफ करना है किसी तरह करके। तो कैसे कर सकते हैं अपने पास यार, यहां से एक चीज अपन देख सकते हैं कि A plus B plus C six है, तो इसका मतलब कि तीनों नंबर नेगेटिव तो नहीं हो सकते तब तो, क्योंकि सम अगर पॉजिटिव आ रहा तो ऑब्वियसली एक नंबर को, मिनिमम एक नंबर को तो पॉजिटिव होना ही पड़ेगा, है ना। अपने पास सबसे छोटा नंबर जो है वो है ए। अगर मैं किसी तरह ए को पॉजिटिव प्रूफ कर दूं तो बाकी बी और सी तो उन, उससे ही बड़े हैं। अरे पॉजिटिव से बड़े नंबर पॉजिटिव नंबर तो होंगे ना, तो बी और सी भी क्या हो जाएंगे, पॉजिटिव हो जाएंगे। तो मेरे को ये चीज पहले प्रूफ कर लेना चाहिए कि ए एक पॉजिटिव है। तो कैसे प्रूफ करते हैं उसके लिए थोड़ा सा अपन गेम खेलते हैं। मैंने ये बोल दिया स्टार्टिंग में केस बना के कि if a negative, अगर जो भी रिजल्ट आएगा लास्ट में वो अगर मैथमेटिकली ट्रू हुआ तो, तो ये ए नेगेटिव होगा, अगर नहीं हो पाया फिर ये अपन चेक करेंगे। अगर ए नेगेटिव है, ठीक है, तो इस केस में अपने पास में यहां से, यहां से अपन क्या लिख सकते हैं, b plus C is equal to कितना आ जाएगा, सिक्स माइनस का ए आ जाएगा। B plus C is equal to six minus A. A number negative है, six minus A, A negative है तो ये सिक्स माइनस ए क्या बन जाएगा, पॉजिटिव बन जाएगा। इसका मतलब बी प्लस सी हो गया पॉजिटिव अपने पास।
बी और सी बन गया पॉजिटिव। मैंने यहाँ से इस इक्वेशन को और देखा, ये वाली इक्वेशन को, इस वाली इक्वेशन में A B plus B C plus C A दिया हुआ है नाइन। मैंने किसी तरह करके बी सी को एक तरफ रखा और यहाँ से ए कॉमन लिया तो आ गया B plus C is equal to nine. B plus C का वैल्यू कितने कितना अपने पास में सिक्स माइनस ए यहाँ पे पुट करेंगे तो B C plus A into six minus A is equal to कितना आ गया नाइन। थोड़ा सा सिंप्लीफाई और करते हैं तो B C is equal to कितना आ जाएगा, इसको इधर देखिए nine plus A square minus six A, तो बी इंटू सी कितना आ गया अपने पास में ए माइनस थ्री का होल स्क्वायर। समझने वाला पॉइंट देखो बेटा, ठीक है, परफेक्ट स्क्वायर बना है, perfect square always greater than और इक्वल टू जीरो होता है, लेकिन इक्वल टू जीरो भी नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि ए एक नेगेटिव नंबर है आपने माना स्टार्टिंग में, है ना, ए नेगेटिव है तो नेगेटिव माइनस का थ्री, तो ये तो एक नेगेटिव नंबर बनेगा, उसका स्क्वायर करेंगे तो वो तो एक ऑलवेज पॉजिटिव नंबर बनेगा। अब यार अपने पास क्या रिजल्ट मिल के आया, रिजल्ट ये मिला कि b plus सी भी पॉजिटिव है, b इंटू सी भी पॉजिटिव है, कोई दो नंबर का सम भी पॉजिटिव, प्रोडक्ट भी पॉजिटिव, तो पक्का वो दोनों के दोनों नंबर क्या होंगे, पॉजिटिव नंबर होंगे, पक्का वो दोनों के दोनों नंबर क्या होंगे, पॉजिटिव नंबर होंगे। Then अपन क्या लिख सकते हैं, b भी पॉजिटिव होगा और c भी पॉजिटिव होगा। यहां तक आपको लगता है कुछ एकदम क्लियर होगी चीजें। अब है ना एक चीज माइंड में ये लिखे, क्योंकि अपने पास b plus सी का वैल्यू मालूम है और b भी पॉजिटिव c भी पॉजिटिव, जब इतना माइंड में आती है ना आपके चीज ये माइंड में आना चाहिए बेटा, जब b plus सी मालूम है, b positive c positive, तो A M G M mind में आना चाहिए। और ए एम जी एम कौन से वाले नंबर पर लगाते हैं, जो सारे जब जो नंबर्स पॉजिटिव नंबर्स होते हैं। तो यहां पे अगर अपने अप्लाई करें then A M greater than G M. अच्छा कोई बच्चा बोलेगा सर इक्वल टू क्यों नहीं लगाया, अरे भैया नंबर डिस्टिंक्ट नंबर है तो इक्वल टू तो लगा नहीं सकते। तो यहाँ पे फिर क्या बन जाएगा, b plus C by two is greater than square root का बी सी। समझते रहना पॉइंट को, एक एक चीज यूज करने वाले अपन। बी प्लस सी का वैल्यू कितना है, six minus A divided by का two is greater than B C आपके पास है ए माइनस थ्री का होल स्क्वायर, इसका स्क्वायर रूट लेंगे ना बेटा तो लिखेंगे मोड ए माइनस थ्री, क्योंकि अपन जब भी स्क्वायर रूट एक्स स्क्वायर लिखते हैं तो बाहर क्या लिखते हैं, मोड एक्स लिखते हैं। अब ये अंदर वाले वैल्यू पे डिपेंड करेगा कि अंदर वाला वैल्यू कैसा है। अगर ए अपने पास स्टार्टिंग में क्या माना, नेगेटिव माना है, तो नेगेटिव माइनस थ्री तो नेगेटिव नंबर हुआ, तो ये तो क्या आ जाएगा six minus A by two is greater than किससे आएगा, नेगेटिव बन के मतलब थ्री माइनस ए बाहर खुलेगा। सिंप्लीफाई कर लो, six minus A is greater than six minus का two A, six six cancel out, two A minus का ए इज पॉजिटिव, इसका मतलब ए पॉजिटिव। और स्टार्टिंग में क्या माने थे, ए नेगेटिव, इसका मतलब कॉन्ट्राडिक्शन आ गया, इसका मतलब कॉन्ट्राडिक्शन आ गया। कॉन्ट्राडिक्शन आती है अपन बोल देंगे कि ए नेगेटिव पॉसिबल है ही नहीं, ए को नेगेटिव अपन कर ही नहीं सकते यार, ठीक है, ए आपका नेगेटिव पॉसिबल ही नहीं है। तो ए फिर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो गया, क्योंकि ये वाला केस आपका फॉल्स हुआ तो ए पॉजिटिव बन के आ गया। अब कोई बच्चा ये भी सोच रहा होगा सर ए जीरो भी हो सकता है कि अच्छा उसको भी चेक कर लो यार, कि मैंने लिख दिया if A equal to zero, A अगर जीरो हो गया ना तो इस केस में तो आपका क्या बनेगा, यहाँ पे बी प्लस सी कितना आ जाएगा, बी प्लस सी आ गया सिक्स आ गया, और यहाँ से ए अगर जीरो कर दिया तो बी सी बचा और ये बी सी नाइन आ गया। अब आप खुद से सोच लो यार, ये तो कोई दो नंबर का सम सिक्स है, मल्टीपल नाइन है, तो बी और सी दोनों के दोनों कितना होना पड़ेगा, थ्री होना पड़ेगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि सारे के सारे नंबर क्या है, डिस्टिंक्ट नंबर है, डिस्टिंक्ट रूट्स है। तो ये वाला केस भी रिजेक्ट हो गया। तो क्या बचा अपने पास, ये फाइनल निकल के आया कि जो सबसे छोटा नंबर है वो पॉजिटिव नंबर है। जब ए पॉजिटिव है तो साफ साफ बी भी पॉजिटिव होगा, सी भी पॉजिटिव होगा, क्योंकि ये वाला कंडीशन के अकॉर्डिंग आपको दे रखा है, ठीक है। अब है ना इतना तो ठीक है, आपको क्लियर हो गया कि ए पॉजिटिव है, बाकी सारे की भी आपके नंबर पॉजिटिव रहेंगे। अब अपन थोड़ा सा रूट्स के बारे में डिस्कस करें ना, तो वो चीज़ देखो आप, आपके पास ये ये चीज़ दे रखा है कि A plus B plus C six दे रखा है, A B plus B C plus C A दे रखा है आपको कितना, नाइन दिया हुआ है, है ना। तो कोई एक क्यूबिक इक्वेशन लिखना है, क्यूबिक इक्वेशन लिखना है जिसके रूट्स क्या है, एफ एक्स मान लो, जिसके रूट्स क्या है अपने पास, मान लिया लैम्डा इंटू में एक्स माइनस का ए रूट है, एक्स माइनस का बी रूट है, एक्स माइनस का सी रूट है, ये चीज बन के आएगा। अब इसको थोड़ा सा अगर सिंप्लीफाई अपन और करें तो f x is equal to lambda into में ये बनेगा एक्स क्यूब माइनस का A plus B plus C into X square plus का, क्योंकि प्लस माइनस ये साइन चलता है, प्लस का आएगा A B plus B C plus C A into X और माइनस का आ जाएगा ए बी सी, ये चीज बन के आएगा। अरे जब अपने पास तीन ये चीज दे रखा है तो इससे अपन ये वाला इक्वेशन तो लिख ही सकते हैं ना। तो यहां से एफ एक्स क्या बन के आ गया, एफ एक्स बन के आ गया लैम्डा इंटू में एक्स क्यूब माइनस में सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस का ए बी बी सी, और इसका वैल्यू दे रखा है नाइन एक्स, और ये अपन को मालूम नहीं तो इसका मैंने एक बार मान लिया कि लैम्डा वैल्यू आ रहा है।
अच्छा वहाँ भी लैम्डा मान रखा है क्या, तो इसको आप के मान लो, इसको के मान लो, कांस्टेंट के, ये चीज बन के आ गया, ठीक है। ये वाला इक्वेशन बन के आ गया एक्स क्यूब माइनस इस टाइप का। अब अपन को, अ, रूट्स के बारे में डिस्कस, डिस्कस करना है, तो डायरेक्टली तो पता नहीं लग रहा, क्योंकि ये अगर वैल्यू पता हो तो फिर तो अपन काम ही कर देते सारा का सारा। तो एक काम क्या करते हैं ना, इसको डिफ्रेंशिएट करता हूं, पहले मैं एफ डैश एक्स निकालता हूं। एफ डैश एक्स कितना आ जाएगा, एफ डैश एक्स बड़ा इसलिए निकाल रहे हैं कि अपन को ये पता लग जाए ग्राफ की स्ट्रक्चर कैसी है, मैक्सिमा मिनिमा कितने हैं उसके अंदर, ये सब पता करने के लिए। तो मैं ऐसे ऊपर लिख भी सकता हूँ for maxima minima, for maxima minima अपन को क्या करना पड़ेगा, F dash x equal to zero करना पड़ेगा। तो एफ डैश एक्स कितना आ जाएगा, ये लैम्डा इंटू में ये थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का ट्वेल्व एक्स प्लस का nine equal to zero, lambda भी चला गया, थ्री भी चला गया, तो बचेगा एक्स स्क्वायर माइनस का four x plus three equal to zero. तो एक्स माइनस का वन और एक्स माइनस का थ्री इक्वल टू जीरो, तो एक्स का वैल्यू अपन को मिला वन और थ्री वैल्यू मिला, ये दो वैल्यूज मिली अपन को। अपन करते हैं क्या है इन दोनों, क्योंकि ये जो, अ, क्यूबिक पॉलिनोमियल था ना, क्यूबिक पॉलिनोमियल बेटा एक्स बिलोंग्स टू आर के लिए डिफाइन है, तो सारी जितनी भी वैल्यूज मिलेगी सबके लिए एक्सेप्टेबल है। तो अगर मैंने इसको नंबर लाइन पे प्लॉट किया, तो नंबर लाइन पे प्लॉट करने के बाद में यहाँ पे मेरे को वन दिखाई दिया, यहाँ पे मेरे को थ्री दिखाई दिया, ये साइन प्लस से स्टार्ट, ये साइन माइनस से स्टार्ट, ये साइन प्लस से स्टार्ट। अपन को इतना जरूर मालूम है। और ये किसके साइन है बेटा, ये ऊपर आपको पता होना चाहिए, ये है sine of F dash x, F dash x के साइन है। एफ डैश एक्स के साइन के बेस पे अपन कमेंट करते हैं कि वो मैक्सिमा की मिनिमा, प्लस से माइनस जा रहा है तो ये तो क्या होगा, लोकल मैक्सिमा, माइनस से प्लस जा रहा है तो ये हो जाएगा लोकल मिनिमा। ये ध्यान रखना है बेटा, प्लस प्लस हो माइनस माइनस हो तब कुछ भी नहीं होता आपके पास, ठीक है। प्लस से माइनस तो लोकल मैक्सिमा, माइनस से प्लस तो लोकल मिनिमा, ठीक है। इतना चीज आप लोगों को क्लियर हुआ। अब यार, आ, एक चीज तो अपन को दे रखा है, क्यूबिक पॉलिनोमियल था, तीनों रूट डिफरेंट डिफरेंट है, ठीक है। तो इस टाइप की स्ट्रक्चर तो पक्का बनेंगे। स्ट्रक्चर वैसे दो टाइप की पॉसिबल है, या तो स्ट्रक्चर ये बन सकती है, है ना, या तो स्ट्रक्चर ये वाली बन सकती है। जैसे यहाँ पे वन होगा, यहाँ पे थ्री होगा, ठीक है, क्योंकि ऐसे ही चलेगा ना, एक्स एक्सिस के इसी साइड में चलना पड़ेगा। या फिर स्ट्रक्चर ये हो सकती है, अब खुद से सोचना पड़ेगा, यहाँ पे वन, यहाँ पे थ्री। अब खुद से आपको दिमाग लगाना पड़ेगा यार, जैसे यहाँ पे वन पे तो क्या मिलेगा, लोकल मिनिमा, थ्री पे लोकल मैक्सिमा, इसका उल्टा हो रहा है, वन पे लोकल मैक्सिमा, मतलब ये वाली स्ट्रक्चर पॉसिबल है, ये वाली स्ट्रक्चर पॉसिबल है। थ्री डिफरेंट रूट्स है, तो ये रूट ए है, ये रूट बी है, ये रूट सी है। मतलब मैं अगर प्रॉपर एक स्ट्रक्चर बनाऊं इसका एफ एक्स का, तो एफ एक्स का ये वाला स्ट्रक्चर बड़ा बन के आएगा आपके पास, एफ एक्स का ये वाला स्ट्रक्चर बन के आएगा, ये एक्स एक्सिस, और ऐसे कुछ स्ट्रक्चर अपन ड्रॉ कर सकते हैं। ये वाला जो पॉइंट है ये वन है, ये वाला पॉइंट आपका थ्री है, यहाँ पे आपका ये आ, क्या होगा, रूट ए होगा, ये रूट बी होगा और ये रूट सी होगा। तीनों अलग अलग रूट्स है और इस टाइप से आपको दिया हुआ था A is less than B is less than C. ठीक है, ओके। एफ एक्स भी अपन लिख देते हैं कि क्या था। एफ एक्स अपने पास ये था कि यहाँ ये वाला अपन क्या था, F x is equal to lambda into में एक्स क्यूब माइनस का सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस का नाइन एक्स प्लस का के, ये था। अब अपन को पता है कि एफ ऑफ वन पे जो वैल्यू है वो पॉजिटिव है और एफ ऑफ थ्री पे जो वैल्यू है वो नेगेटिव है। तो F of one, F of one कितना आ जाएगा, ये आपके पास बन जाएगा लैम्डा इंटू में वन माइनस का सिक्स प्लस का नाइन प्लस के, तो ये तो आ गया लैम्डा इंटू में और टेन फोर प्लस के आ गया, ठीक है। और दूसरा एफ ऑफ थ्री अगर निकालेंगे तो ये लैम्डा इंटू कितना आ जाएगा, एफ ऑफ थ्री अगर यहाँ पे पुट करें तो twenty seven minus six into nine plus twenty seven, तो ट्वेंटी ये फिफ्टी फोर ही कैंसिल आउट पूरा का पूरा के बचेगा आपका। अच्छा, क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग एफ ऑफ वन और एफ ऑफ थ्री का जो मल्टीपल है ना वो पॉजिटिव है, तो F of sorry F of one ये, ये पॉजिटिव वैल्यू देगा, ये नेगेटिव वैल्यू देगा, दोनों का मल्टीपल नेगेटिव है, ठीक है। तो F of one into F of three negative, तो यहाँ से लैम्डा स्क्वायर उसको हटा दो आप, K into four plus K is negative. इसका मतलब के क्या करेगा आपका, ग्रेटर देन तो होगा माइनस फोर से, लेस देन होगा जीरो से। ये के का अपन को एक रेंज मिल गया जो अपनी रूट्स निकालने में हेल्प करेगा।
के क्या करेगा ना, के माइनस फोर और ज़ीरो के बीच में लाई कर रहा है। बस इसी चीज का यूज करते हुए अपन आगे पूरा का पूरा क्वेश्चन सोल्व कर लेंगे। बस अब तो आप करते जाओ। अपन को दे रखा है एक रूट तो क्या है, जीरो और वन के बीच में है, तो प्रूफ कर दो। P of zero, P of zero कितना आएगा, पी ऑफ जीरो आएगा K, P of one proof करो। अच्छा, कोई दो वैल्यूज के बीच में एक रूट कब होता है? जैसे आपको पत, प्रूफ ये करना है कि जीरो और वन के बीच में एक रूट है, इसका मतलब जीरो और वन की वैल्यूज का जो मल्टीपल होगा ना, क्योंकि इस पे वैल्यू अगर नेगेटिव है तो इस पे वैल्यू पॉजिटिव होनी चाहिए, तो उनका मल्टीपल नेगेटिव आना चाहिए। तो पी ऑफ जीरो के है, पी ऑफ वन क्या आ जाएगा ना, पी ऑफ वन आपने निकाला ही था। अच्छा, यहाँ पे लैम्डा मल्टीपल में तो लिखी दो lambda into K, lambda into four plus K, है ना। तो P of zero into P of one क्या आ जाएगा ना, lambda square into K into four plus K. Lambda square तो पॉजिटिव है, इसको तो छोड़ो आप, आपको जस्ट चेक करना है के इंटू फोर प्लस के का वैल्यू क्या है। के किसके बीच में लाई करा, माइनस फोर और जीरो के बीच की वैल्यू। तो पहला चीज तो ये क्या होगा, के तो क्या होगा, नेगेटिव होगा। फोर प्लस के क्या होगा, ये पॉजिटिव होगा बेटा, क्योंकि के क्या एग्जैक्ट माइनस फोर नहीं है, उसके बीच में आ रहा है, तो ये नेगेटिव होगा, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, तो पूरा क्या हो गया, नेगेटिव हो गया, इसका मतलब ये नेगेटिव हो गया। तो इसके नेगेटिव से अपन ये कमेंट कर सकते हैं ना कि आ, अच्छा पी एक्स यूज कर रखा है क्या, एफ एक्स है, तो यहाँ पे एफ यूज कर लो। तो अपन बोल सकते हैं कि F X have at least one root between zero और वन, ये चीज हो गया। ऐसे ही मेरे को प्रूफ करना वन और थ्री के बीच में, तो एफ ऑफ वन, लैम्डा को आप हटा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एफ ऑफ वन आएगा four plus K, F of three आपने निकाला था क्या, एफ ऑफ थ्री निकाला था आपने, के आया था, इनका multiple F of one into F of three वही आ गया बेटा, के इंटू फोर प्लस के, ये भी क्या हो जाएगा ना, नेगेटिव हो जाएगा। अब ये मतलब के की रेंज अपन को मालूम है के किसके बीच में आ रहा है, तो बस यहां से अपन आइडिया ये, ये भी बोल सकते हैं कि F X have at least one root between किसके बीच में, वन और थ्री के बीच में। अगेन अगर अपन चेक करें और चीज कि नेक्स्ट कौन सा चेक करना अपन को, ये बी, ये थ्री और फोर के बीच में चेक करना, फोर ही था ना, यस, थ्री और फोर के बीच में, तो एफ ऑफ थ्री और एफ ऑफ फोर का मल्टीपल चेक कर लो, नेगेटिव आ रहा है क्या, तो एफ ऑफ थ्री तो मिला अपन को के, एफ ऑफ फोर और चेक कर लो, तो एफ ऑफ फोर कितना आ जाएगा ना, एफ ऑफ फोर यहाँ पे आ जाएगा फोर का क्यूब सिक्सटी फोर माइनस का सिक्स इंटू सिक्सटीन प्लस का nine into four thirty six, और ये गया तो छत्तीस, तो कितना बचेगा जी यहाँ पे सिक्सटी फोर थर्टी सिक्स तो zero hundred ninety six four plus के बच गया। तो ये क्या आ जाएगा, अच्छा वही बन रहा है सबके अंदर यार, है ना। तो ये तो कैलकुलेशन काफ़ी इजी बन गया सबके लिए, के इंटू फोर प्लस के, और ये क्या हो जाएगा ना अपने को पता है नेगेटिव आएगा। तो इसका मतलब एफ ऑफ थ्री, थ्री और फोर के बीच में भी एटलीस्ट वन रूट आएगा। अब सुनो ध्यान से, क्यूबिक इक्वेशन है, अलग अलग तीन रूट ही मिल सकते हैं, तो तीन at least at least use किया था ना, वहां पे क्या वर्ड यूज करना पड़ेगा अपन को, एग्जैक्टली वर्ड यूज करना पड़ेगा। क्या वर्ड यूज करना पड़ेगा, एग्जैक्टली, क्योंकि तीन ही रूट है तो एक एक रूट ही उनके बीच में हो सकता है, एग्जैक्टली वन वन रूट ही मिलेगा। तो बस यही चीज अपन को यहाँ पे प्रूफ करना था बेटा कि तीनों के बीच में कौन-कौन से कितने कितने रूट्स मिल रहे हैं। बस चेक कर लो इसको, और कल है ही आपका एग्जाम, देना सच्चे से बेटा, ऑल the best.